For more latest videos and updates, please subscribe our channel and hit the bell icon.
तो हेलो बच्चों, कैसे आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे बच्चों। मैं बता दूं मैं भी बहुत बढ़िया हूं। आज की जो हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये हम रिकॉर्ड कर रहे हैं अपने CA Inter Law स्टूडेंट्स के लिए, जिनका ये अपकमिंग मई 22 अटेम्प्ट है। I hope आपकी तैयारी बहुत अच्छे से जोरों शोरों से चल रही होगी। तो उसी तैयारी में थोड़ी सी हेल्प करने के लिए आज की मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो बच्चों, हमारा जो ये मई 22 अटेम्प्ट आने वाला है, paper are almost near by, तो उस पेपर में आपकी हेल्प के लिए हम कुछ टूल्स हर अटेम्प्ट में देने की कोशिश करते हैं। तो वो टूल्स मैं आपको पहले भी प्रोवाइड कर चुका था, तो उन्हीं के रिगार्डिंग मैं आपको कुछ ब्रीफ करने जा रहा हूं। और towards the end of the video मेरे लिए, आपके लिए, मतलब from my side for you there are two questions. उन क्वेश्चंस पे आप मेरी हेल्प करेंगे कि जी उस पर आपको मेरी मदद कैसे चाहिए। तो दो सवाल वीडियो के एंड में आएंगे, तो वीडियो के एंड में उन दो सवालों का वेट जरूर करिएगा। उससे पहले बच्चों, सबसे पहली हेल्प जो मई 22 अटेम्प्ट के लिए हम कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया मैं हर अटेम्प्ट के लिए आपको एक लिमिट्स चार्ट प्रोवाइड करता हूं। तो लाइकवाइज फॉर मई 22 अटेम्प्ट का भी आपका ये लिमिट्स चार्ट आ चुका है, जिसमें दो पेजेस में आपकी कंपनीज एक्ट की पूरी लिमिट्स कंपाइल्ड है। तो कंपनीज एक्ट में जितने भी आपकी टाइमलाइंस हैं एंड जितनी भी इंपॉर्टेंट लिमिट्स हैं, इन दो पेजेस में हमने समराइज करने की कोशिश करी है। ये लिमिट चार्ट मैं ऑलरेडी अपने Telegram चैनल पर अपलोड कर चुका हूं, बट फिर भी आपको दोबारा से रिमाइंड करने के लिए बाई चांस किसी का मिस हो गया हो तो ये लिमिट्स चार्ट हमारे Telegram चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। वहां से आप इसको डाउनलोड करके मई 22 अटेम्प्ट के हिसाब से ड्यूली अपडेटेड है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये लिमिट चार्ट है बच्चों, इसमें जो आप कलर बाइफर्केशन देख पा रहे हो, that is basically the bifurcation of the chapters. तो जो आपका स्टार्टिंग में पेल येलो कलर आ रहा है, ये आपका चैप्टर नंबर 1 है। फिर जैसे ही आपका ये दूसरा कलर स्टार्ट हुआ combination, this is chapter number second and so on. तो यहां पर हमने जो एक कलर बाइफर्केशन किया है, चैप्टर वाइज किया है। एंड CA Inter के सिलेबस में आपको पता है सेक्शन 1 से लेकर 148 ये सेक्शंस आते हैं। तो इन सेक्शंस की जितनी भी इंपॉर्टेंट लिमिट्स, टाइमलाइंस हैं, सब मैंने इस चार्ट में कंपाइल करने की कोशिश करी है। तो ये चार्ट हमारे Telegram चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। मेरे Telegram चैनल का नाम आपको पता होगा, C A underscore law underscore HARSH GUPTA. तो आप वहां पर जाकर ये चार्ट डाउनलोड कर सकते हो। बाकी इस चार्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करना, डायरेक्टली आप इस चार्ट पर पहुंच जाएंगे। तो सबसे पहली बात, ये लिमिट्स चार्ट आपको Telegram चैनल से मिल जाएगा। This is the first tool from our side. Coming down to the second tool बच्चों, तो लास्ट अटेम्प्ट में पहली बार हमने एक टॉप 100 EFQs की एक लिस्ट प्रोवाइड करी थी and we were fortunate enough कि उसमें से हमारा approximate I would say 60-65% paper आ गया था। तो we were lucky enough कि वो बाई चांस बैंग ऑन हमारा जो 100 क्वेश्चंस की लिस्ट आई थी उसमें से पेपर आ पाया। तो उसी ट्रेंड को फॉलो करते हुए मैंने सोचा जी मई 22 अटेम्प्ट के लिए भी आपको टॉप 100 EFQs की लिस्ट प्रोवाइड की जाए। तो यहां पर आपको टॉप 100 EFQs, what are EFQs, those who don't know, EFQs are examiners favourite questions. वो सवाल जो कहीं ना कहीं एग्जामिनर के थोड़े से ज्यादा फेवरेट रहते हैं मेरे एनालिसिस के हिसाब से।
तो जैसे मैंने आपको नवंबर 21 या दिसंबर 21 अटेम्प्ट के लिए लिस्ट प्रोवाइड करी थी, लाइकवाइज आपकी ये 100 EFQs की लिस्ट आ गई है फॉर द मई 22 अटेम्प्ट। तो ये लिस्ट कहां से मिलेगी? अगेन बच्चों, ये लिस्ट आपको हमारे Telegram चैनल से मिल जाएगी। I will be uploading the same on the Telegram channel. Generally ये सारे क्वेश्चंस हमारी बुक में कवर्ड रहते हैं, इनके आंसर्स भी हमारी बुक के अंदर आते हैं। जो मेन बुक है उसमें आपको ये सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाते हैं, पर अलग से उनमें से भी जो ज्यादा क्रूशियल क्वेश्चन मुझे लगते हैं तो ऐसे 100 क्वेश्चंस की ये लिस्ट मैंने कंपाइल करी है। सर इनके आंसर हमें कहां से मिलते हैं बच्चों? ये आंसर आपकी मेन बुक में ऑलरेडी कवर्ड रहते हैं। बाकी मैंने इन क्वेश्चंस के साथ लिखा हुआ है कि ये क्वेश्चन इंस्टीट्यूट ने अपने कौन से आरटीपी, एमटीपी या स्टडी मैट में पूछा हुआ है, जहां से हमने क्वेश्चन पिक किया। तो अगर आपको बाई चांस किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर चाहिए, आप रिस्पेक्टिव सोर्स पर जाकर, फॉर एग्जांपल जैसे पहला सवाल आपका आ रहा है एमटीपी में 2022 का, तो आप एमटीपी में 2022 में जाकर इसका आंसर अगर मैच करना चाह रहे हैं, आप वहां से इसको मैप भी कर पाएंगे। तो you can map the answer as well. तो मैंने हर क्वेश्चन के साथ लिखा हुआ है कि वो कौन से पर्टिकुलर एमटीपी आरटीपी का सवाल है। बस उसमें एक केविएट मैं जरूर दूंगा कि बाई चांस अगर कोई क्वेश्चन कोई बहुत पुरानी आरटीपी या एमटीपी का है तो हो सकता है उसमें जो आंसर है वो पुराने लॉ पर बेस्ड हो और वो लॉ अमेंड हो गया हो, तो उसको आप नए लॉ के हिसाब से इतना कॉमन सेंस रखते हुए खुद से मोल्ड करके पढ़ लेना। तो ये 100 EFQs की लिस्ट मैं आपको दे रहा हूं and it comes with another caveat कि बच्चों हो सकता है अब की बार भी 50 60 70 80 परसेंट पेपर इसमें से आ जाए, हो सकता है इन EFQs में से एक भी सवाल ना आए, ठीक, that is very much possible. तो एक लिस्ट मैंने अपनी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से बनाई हुई है कि जो एरियाज मुझे क्रूशियल लगते हैं, बट पेपर में तो आने को कुछ भी आ सकता है, you can never be selective. पर हाँ, स्टूडेंट्स को कई बार रहता है सर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अगर लिस्ट मिल जाए तो ये लिस्ट भी आपको हमारे Telegram चैनल पर ही मिल जाएगी। तो this will be uploaded on my Telegram channel. इसका नाम मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, C underscore law underscore HARSH GUPTA, यहां पर आपको ये लिस्ट मिल जाएगी। तो ये तो बच्चों दो टूल्स मेरी तरफ से आए। अब मैं without wasting any further time, without any further ado, because आपका टाइम क्रूशियल है, आता हूं उन दो सवालों पर, क्योंकि ये सवाल मेरे से बहुत पूछे जा रहे हैं। सबसे पहला सवाल, सर क्या मई 22 अटेम्प्ट के लिए कोई मैराथन आने वाली है? तो इस चीज के रिगार्डिंग बच्चों मैं पहले भी वीडियोस में बोल चुका हूं कि हमने एक दिसंबर 21 अटेम्प्ट के लिए मैराथन कंडक्ट करी थी। वो मैराथन ऑलमोस्ट आपकी 10 आवर्स की थी। वो मैराथन जो हमने दिसंबर 21 अटेम्प्ट की कंडक्ट करी थी, that is as it is applicable for May 22 attempt, क्योंकि दिसंबर से लेकर मई 22 के पेपर में बहुत ज्यादा अमेंडमेंट्स नहीं है। There is only a single amendment in section number 16। तो वहां पर एक टाइमलाइन पहले 6 महीने की होती थी, अब 3 महीने की हो गई है। आप इसको और डिटेल में समझने के लिए हमारी मई 22 की अमेंडमेंट क्लास भी देख सकते हो। तो ये सिर्फ एक सिंगल अमेंडमेंट है। तो अगर इस सिंगल अमेंडमेंट के साथ आप दिसंबर 21 वाली मैराथन रेफर करोगे तो ऑब्वियसली वो मैराथन आपकी मई 22 अटेम्प्ट के लिए भी एज इट इज एप्लीकेबल हो जाएगी। तो मेरी पहली राय तो ये है कि आप वो मैराथन देख सकते हैं एंड वही मैराथन आपकी मई 22 अटेम्प्ट में भी काम आएगी। बट स्टिल क्योंकि क्वेश्चन आ रहा है इसलिए मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूं। ये एक थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी मैं कहूंगा या मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है, अचीवमेंट थी मेरे लिए काइंड ऑफ की जिस इंस्टीट्यूट में मैं काफी टाइम तक पढ़ाता था उस इंस्टीट्यूट ने भी रिसेंटली, मैं कहूं तो in the month of April itself almost 10 days back, तो हमारा आईसीएआई की जो अहमदाबाद ब्रांच है, अहमदाबाद, पुणे, उन सारी ब्रांचेस ने कलेक्टिवली मिलके, पुणे, उड़ीसा, मल्टीपल ब्रांचेस वर देयर, उन्होंने कलेक्टिवली मिलके एक सेशन ऑर्गेनाइज किया था specifically for those Ahmedabad, Pune, Odisha side के स्टूडेंट्स। तो ये काफी सारे स्टेट्स के स्टूडेंट वहां पर थे। उनके लिए मैंने एक रिविजनल सेशन रखा था, जिस रिविजनरी सेशन में मैंने कंपनी लॉ के, अगर हम कहें तो हमारे कंपनी लॉ में चैप्टर 1 टू 10 आते हैं, तो 10 चैप्टर्स आते हैं। उस रिविजनरी सेशन में बच्चों मैंने चैप्टर फर्स्ट से लेकर चैप्टर 7 रिवाइज करवाया है ऑलमोस्ट 5 आवर्स में। दैट इज जो आपके इनिशियल 7 चैप्टर्स है मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन तक, हमने उस वाले जो अहमदाबाद ब्रांच का मैंने सेशन रखा था उसमें हमने ऑलमोस्ट 5 आवर्स के अंदर कंपनी लॉ के 7 चैप्टर्स रिवाइज किए थे। और उस रिविजनरी सेशन के अंदर मैंने ये EFQs की लिस्ट भी डिस्कस करी थी, मतलब जितने 7 चैप्टर्स हम डिस्कस कर पाए थे उनके ये जो क्वेश्चंस रिस्पेक्टिव क्वेश्चन है इनके आंसर भी हमने उस वीडियो में डिस्कस किए थे। तो इफ यू नीड दैट, अगर आपको लगता है कि ये आपको अलग से हेल्प कर पाएगा, तो ये जो 5 आवर्स की वीडियो है plus clubbed with chapter 8 to 10, 8 9 10, इन 3 चैप्टर्स को मैं क्या करूंगा, जो हमारी मैराथन थी वहां से पिक करके डाल दूंगा। तो आपके लिए ये 10 चैप्टर्स की स्पेसिफिकली मई 22 अटेम्प्ट की रिवीजन अलग से यहां पर अपलोड हो सकती है। तो आप मुझे वीडियो के कमेंट बॉक्स के जरिए बता सकते हैं कि क्या ये अलग से अपलोड करना, अ, सेंसिबल होगा या इसको अपलोड करें या ना करें। अगर आपकी रिक्वेस्ट आएगी तो we have no issues, we will upload the same, तो वो वीडियो आपकी अपलोड हो जाएगी। उस वीडियो में मैं बता देता हूं कि ऑलमोस्ट 5 आवर्स की वीडियो के अंदर हमने कंपनीज एक्ट के इनिशियल 7 चैप्टर्स डिस्कस करे हैं along with discussion of these EFQs, जो 7 चैप्टर के EFQs हैं। तो वो वीडियो में मैंने पूरा पूरा डिटेल में चैप्टर डिस्कस नहीं किया, वहां पर हमने चैप्टर के सिर्फ वो वाले एरियाज क्विकली डिस्कस किए हैं जो एग्जामिनर के फेवरेट रहे हैं। तो वहां पर मेरा फोकस सबसे इंपॉर्टेंट वाले एस्पेक्ट्स पर था, वहां पर मैंने एक छोटा-छोटा पॉइंट ऐसे डिस्कस नहीं किया, वहां पर हमने मेन मेन सेक्शन सारे रिवाइज किए हैं। तो अगर आपको लगता है जी एंड मोमेंट के लिए हम फास्ट पेस पर रिवाइज कर पाए, तो ये 5 घंटे की आपकी वीडियो है, प्लस इन 3 चैप्टर्स के लिए मैराथन का कंटेंट यहां पर डाल देंगे। Almost I would say maybe 6 to 7 hours की एक कंबाइंड वीडियो बनेगी। तो अगर आप कहेंगे तो मई 22 अटेम्प्ट के लिए 6 टू 7 आवर्स की इस वीडियो को हम अपलोड कर देंगे, जिसमें आपका पूरा कंपनीज एक्ट हो जाएगा रिवाइज। तो ये कंपनी लॉ आपका, मैं कहूंगा मई 22 अटेम्प्ट के लिए हम ये एक वीडियो यहां पर अपलोड करने की सोच रहे हैं। Please just, uh, let me know in the comment box if we should upload this और नॉट। ये पहला सवाल। एंड इसके बाद मैं आ रहा हूं दूसरे सवाल पर जो मेरे से बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है और पास्ट की वीडियोस में बहुत कमेंट्स भी उस पर आए कि सर अदर लॉज का रिवीजन हम कैसे करें। पहली बात तो बच्चों आपको सब कुछ क्लास में बड़ी डिटेल में पढ़ाया जाता है, there is no end to revisions. आपको हमेशा लगता है कि कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा हमें रिवीजन के तौर पर मिलता रहे। तो अदर लॉज के रिवीजन के लिए मैं बच्चों पहले ही आपको बता चुका हूं, हमारी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट की ऑलरेडी एक वीडियो अपलोडेड है, वो आप यूट्यूब चैनल पर सर्च करेंगे आपको मिल जाएगी। तो आप उस वीडियो से अपना नेगोशिएबल रिवाइज कर सकते हैं। बस उस वीडियो के अंदर मैंने नेगोशिएबल थोड़ा सा ज्यादा पढ़ाया हुआ है, क्योंकि उसके बाद इंस्टीट्यूट ने नेगोशिएबल का सिलेबस थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया था। तो जो जो टॉपिक्स अब आपके सिलेबस में नहीं है, आप उस वीडियो से उन टॉपिक्स को स्किप करके बाकी के टॉपिक्स बिंदास उस वीडियो से रिवाइज कर सकते हैं। Coming down to these three topics, क्योंकि अदर लॉ में एक आपका कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आता है, एक आपका जीसीए आ गया और एक आपका आ गया इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स। तो सर इन तीनों में से कौन से टॉपिक की रिवीजन आपको लगता है सर ज्यादा जरूरी है, जिसमें हमें ज्यादा दिक्कत आ रही है? इसके रिगार्डिंग भी मैं अपने Telegram चैनल पर एक पोल कंडक्ट करा रहा हूं। तो आपकी जैसी ये वीडियो अपलोड हो गई है, आप अगर Telegram चैनल पर जाएंगे वहां पर आपको एक पोल देखने को मिलेगा, जहां पर मैंने पोल के अंदर पूछा हुआ है कि contract act, GCA, interpretation of statutes, इन तीनों में से आपको कौन से चैप्टर की रिवीजन चाहिए। तो उस चैप्टर की revision will be uploading on YouTube. Negotiable already है, तीनों में से आप कौन सा चैप्टर कहेंगे, that is उस पोल में जिस भी चैप्टर या टॉपिक के लिए सबसे ज्यादा वोट्स आएंगे, that chapter will be uploading most probably within this week will upload that chapter. Will try कि आने वाले तीन चार दिन के अंदर वो टॉपिक हम अपलोड कर दें कि बाई चांस सर ये टॉपिक हमें ज्यादा दिक्कत दे रहा है, तो प्लीज आप उस पोल पर जाकर अपनी राय बता सकते हैं कि हाँ सर ये वाला चैप्टर हमें करना है। तो आज की वीडियो मैं थोड़ी सी शॉर्ट ही रखूंगा, यहीं पर समाप्त करूंगा। तो आपको लिमिट चार्ट मिल जाएगा, टॉप हंड्रेड EFQs के लिस्ट मिल जाएगी, एंड अगर आप वो कंपनी लॉ की रिविजनरी वीडियो चाहते हैं जिसमें मैंने मेन मेन टॉपिक सारे डिस्कस किए हैं, जितने हो सके EFQs discuss किए हैं, that we will be uploading basis on your opinion. And secondly other laws का कौन सा टॉपिक आपको स्पेसिफिकली रिवीजन के लिए चाहिए वो आप उस पोल पर जाकर बताएं, जिस भी टॉपिक पर सबसे ज्यादा वोट्स आएंगे that will be uploading. बाकी अपनी पढ़ाई करते रहिए बच्चों। एंड लास्टली ये कहूंगा कि हम आपको ये टूल्स प्रोवाइड कर सकते हैं, as a teacher guidance provide कर सकते हैं, पर आपकी अपनी मेहनत बहुत जरूरी है, तो वहां पर बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज मत करिएगा, इसी तरीके से लगे रहिए, because ये आखिरी के कुछ हफ्ते बचे हुए हैं, इससे आपके पूरे साल की मेहनत मल्टीप्लाई हो सकती है। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी लीनियंट नहीं होना है, अपने पूरे साल के एफर्ट्स आप याद रखना और लगे रहिए पढ़ाई में। All the very best from my side. चलिए गाइस, टेक केयर, बाय बाय।